पिग पे तो अब मैं बिल्कुल ध्यान ही नहीं दे पा रहा हूँ भाई, ये क्या हो रहा है क्या इनके साथ पता नहीं है। देखो मतलब मैंने लेके आए थे कितने, सिर्फ और सिर्फ चार पिग, और जिसमें से दो तो लेके जाके बेच दिए थे मैंने। लेकिन इनको देखो, इनकी आबादी देखो, ये देख रहे हो दोस्तों, फिर से ये बढ़ रहे हैं, फिर से अपनी प्रजाति बढ़ा रहे हैं, फिर से अपने पास पांच लाख डॉलर होने वाले हैं दोस्तों। यो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का मेरे इस नए एपिसोड में ऑफ ranch simulator. मुझे पता है मैं काफी लेट हूँ ranch simulator की वीडियो डालने में, बट दोस्तों क्या कहें, पर देर आते हैं जो दुरुस्त आते हैं, ठीक है दोस्तों, ऐसा मतलब जरूरी नहीं। पर आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने कुछ यहाँ पे बाउंड्रीज बनाया, ये बाउंड्रीज आप गेस कर सकते हो कि क्या है, और वैसे टाइटल से आपने गेस कर ही लिया होगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इस खेल को और बढ़ते हैं मनोरंजन की तरफ बिना किसी रोक टोक के। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो बॉर्डर है, ये बेसिकली बॉर्डर नहीं है, ये है हमारा ट्रेनिंग सेंटर और या फिर रेस कोर्स बोल सकते हो अपने घोड़ों का। दोस्तों इस रेस कोर्स को घूमने के लिए ना हमें तीन दिन लग जाएगा अगर हम पैदल घूमे तो या भाग के घूमे तो। तो इसके लिए मैं ये गाड़ी निकालता हूँ दादाजी की और मैं आपको लेके चलता हूँ अपने रेस कोर्स के सफर में। तो अगर आप देखो दोस्तों तो यहाँ पे ये रेस कोर्स का ब्लूप्रिंट मैंने बना रखा है। यहाँ से रेस शुरू होगी और यहाँ पे गोल से घूमते हुए घूमते हुए घूमते हुए घूमते हुए जाएगी पूरे ranch में, ऐसे करके घूमेगी, ऐसे करके पूरे के पूरे ranch में ऐसे घूमेगी। और ये काफी बड़ा रेस कोर्स है दोस्तों, आज की तारीख में दुनिया का सबसे बड़ा रेस कोर्स, मुंबई में जो काला घोड़ा है उससे भी बड़ा रेस कोर्स है दोस्तों। और फिर जाकर के यहाँ पे ये करीबन 50 किलोमीटर के बाद यहाँ पे आकर के एंड होगी, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से अपनी जो रेस है वो चालू होगी, रेस बोल सकते हो या फिर अपने घोड़ों के लिए ट्रेनिंग पैडलॉक पैडडॉक बोल सकते हो, ठीक है दोस्तों। लेकिन ये पैडडॉक बनाने के लिए अपने को लगने वाले हैं कुछ ज्यादा ही प्लैंक, ठीक है दोस्तों। अब वो प्लैंक लगाने के बाद दोस्तों क्या होगा अपने सर्वर का हाल, ये हम देखेंगे हम प्लैंक लगा लेने के बाद। तो फिलहाल अभी चलते हैं हम अपने आ, किसी हार्डवेयर स्टोर में या कहीं देखते हैं जहां पे प्लैंक रखा हो। अगर प्लैंक रखा नहीं होगा तो हम क्या करेंगे ना, हमारे पास वुड कटिंग मशीन है और ढेर सारी लकड़ियां अपने को मिली हुई हैं। तो ढेर सारी लकड़ियां जो अपने को मिली हुई है, ये रास्ता जो साफ करने में, ये जो पैडडॉक बनाने में हम उसका इस्तेमाल करेंगे। फिलहाल तो यहाँ ट्रॉली पे कोई भी लकड़ियां नहीं है दोस्तों, कोई भी प्लैंक नहीं है दोस्तों। तो एक काम करेंगे, हम चलते हैं अपने ट्रक के तरफ जिसमें बहुत सारे प्लैंक हमने बटोर के लेके आए थे लास्ट टाइम जब हम अपने घोड़ों का बार्न हाउस और उसके आगे की फेंसिंग कर रहे थे। तो फिर यहाँ पे अगर हम चले अपने ट्रक के पीछे देखे उसका पीछे का जो है कैरियर खोल के, तो फिर हमें मिलता है टणाम एम्प्टी ट्रक दोस्तों। मतलब कि अपने पास प्लैंक है ना सारे के सारे खत्म हो चुके हैं। तो या अपने पास दो ऑप्शन है, या तो हम अपने वुड लॉक जो ये जगह साफ की हमने पीछे पेट डॉग बनाने के लिए, वो वुड वुड लॉक का इस्तेमाल करें और फिर प्लैंक बनाए उसमें से और फिर लगाएं, या फिर हम जाके खरीद सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सब नियम जानते ही हो, जब हमारे पास पैसे ज्यादा होते तो हम ज्यादा ही कुछ मस्ती करते। तो बिना किसी टाइम वेस्ट किए ना हम क्या करेंगे, हम जाने वाले हैं हार्डवेयर स्टोर में और लेके आने वाले हैं वहां से ढेर सारे प्लैंक्स को। अपनी गाड़ी को शुरू करेंगे। फिलहाल तो इसमें पेट्रोल की कमी काफी ज्यादा है दोस्तों, तो फिर पेट्रोल का डब्बा मैंने कहाँ रखा है? तो एक काम करेंगे पहले दोस्तों अपन है ना पेट्रोल का डब्बा ढूंढते हैं और फिर वहाँ ये खाली ये भरा हुआ है तो ये भरे हुए डब्बे को लेके जाते हैं अपने ट्रक में लगा देते हैं। वैसे ये दो दो डब्बे जो जेरी कैन के वो पीता है पूरा अपना ट्रक, लेकिन अभी फिलहाल एक ही डब्बे से भर के उसका काम चलाएंगे अपन और लेके आते हैं ढेर सारे प्लैंक को ताकि हम बना सके एक बढ़िया सा पेट डॉग। तो दोस्तों हम आ चुके हैं अपने हार्डवेयर स्टोर में और यहाँ से हम लेके जाने वाले ढेर सारे प्लैंक। जैसे कि आपको पता है हम बना रहे हैं एक स्पेशल सा बहुत ही लंबा, बहुत ही तगड़ा, बहुत ही दूर तक एक पेट डॉग अपने घोड़ों के लिए। तो फिलहाल यहाँ से क्या करेंगे, अपने को बाई करने का है वुडन प्लैंक। फटाफट से अपन पचास स्टैक खरीद लेते हैं। पचास स्टैक तो मेरे को लगता है ज्यादा नहीं होंगे, मतलब कम होंगे, मतलब अपने को और ज्यादा लगेंगे। दो स्टैक खरीद लेते हैं क्या? तो पचास का एक स्टैक खरीद लिया हमने और एक्चुअली पचास स्टैक खरीद लिया हमने। लेकिन अभी यहाँ पे क्या है ना दोस्तों कि यहाँ पे ना कभी भी आता है भालू, तो अपन भालू आने से पहले ना अपन अपने आप को प्रिपेयर रखेंगे। तो गाड़ी में, अपने गाड़ी में बोल रहा हूँ, अपने गन में बुलेट्स को लोड कर लेंगे। और फिलहाल तो फिलहाल अभी ना दोस्तों ये पचास स्टैक जो है ना वुड प्लैंक, ये पचास स्टैक वाले जो उसको उठा करके भरते हैं अपन अपनी गाड़ी में। और फिर यहाँ से हम लोग है ना अगर कम पड़ा तो वापस से लेके जाएंगे। पर मेरे को ऐसा फीलिंग है, पता नहीं क्यों ऐसा फीलिंग आ रहा है मेरे को कि कम शायद ना पड़े, और अगर कम पड़े तो भी टेंशन नहीं, अपने पास उधर भी वुड लॉक्स पड़े हैं, अपन उसको भी काट पीट करके प्लैंक बना सकते हैं। पर ये कम नहीं पड़ना चाहिए जहां तक कि, क्योंकि अपने को फेंसी लगाना है ना, अपने को कोई घर या ऐसा कुछ बनाना तो है नहीं। लेकिन काफी बड़ा एरिया है तो शायद लग सकता है दोस्तों अपने को, मतलब ये आइडिया है कि वुड प्लैंक तो काफी लगता है फेंसिंग वगैरह में, क्योंकि अभी अपना जो है वो काफी बड़ा एरिया है। तो दोस्तों हम लोगों ने मतलब डेढ़ स्टैक है ना अपना वुडन प्लैंक, इसको जमा कर लिया। अब अपन लेकर के चलते हैं इस गाड़ी को सीधे अपने ranch पे और बनाते हैं अपना सबसे बड़ा दुनिया का अद्भुत अविश्वसनीय पेट डॉग। और पेट डॉग बनाने के बाद दोस्तों हम उसमें दौड़ाएंगे अपने घोड़े को और कराएंगे रेस अलादीन भाई के साथ में, और देखते कौन जीतता है। दोस्तों मैं अलादीन भाई को ना एकदम कमजोर घोड़ा देने वाला हूँ, आप लोग ये बताना नहीं अलादीन भाई को। और खुद है ना एकदम टॉप नॉच का जो टॉप लेवल का जो घोड़ा होता है ना वो लेने वाला हूँ। तो ये खबर उधर नहीं पहुंचनी चाहिए। तो उनके बीच में जब मैं रेस कराऊंगा मैं उनको बोल के बैठाऊंगा कि भाई एकदम ए वन घोड़ा है, इससे ज्यादा स्पीड वाला घोड़ा तुमको कहीं मिलेगा नहीं। और ये मैंने गाड़ी ठोक दी, प्यार से गाड़ी को लेके जाएंगे दोस्तों, प्यार से। और आप लोग सोच रहे रहोगे दोस्तों कि जब मैंने पूरा ranch को घेर दिया है अपने प्लैंक इससे फेंस से, तो गाड़ी आएगी जाएगी कहां से? तो दोस्तों पहले ही मैंने गेट लगाया और उसी गेट से गाड़ी अंदर आएगी, गाड़ी बाहर जाएगी। कोई भी अंदर आना होगा, कोई भी बाहर जाना होगा तो पहले इसी चीज को खोल के बंद करके जाएगा। तो यहाँ पे फिलहाल तो पहले दरवाजा ही लगा लेते और उसके बाद से पूरे ranch पे लेके चलते, प्लैंक को लगाते, पूरा फेंसिंग वाला जो एरिया वो फेंस कंप्लीट करेंगे और पूरा का पूरा पेट डॉग बना देंगे अपन। उठा ले, तो दोस्तों फटाफट से अपने ना ये प्लैंक लगाते हैं फेंसेस में, जहाँ पे हमने एक पेट डॉग जैसा कुछ बना के रखा हुआ है, इसको कंप्लीट करते हैं और फिर यहाँ पे थोड़े से घोड़े दौड़ा करके देखेंगे कि क्या होता है। मतलब अच्छे से घोड़े भागते हैं, पूरा रेस कोर्स जैसा लगता है ये क्या नहीं। इसमें अपन थोड़े हडल्स भी डालेंगे, मतलब यहाँ पर ना कुछ ऐसे मतलब फेंस वगैरह ना नीचे लगा देंगे ताकि घोड़े कूद के उसके ऊपर से जाए, और अगर कूद के नहीं जा सके तो पॉइंट माइनस होगा दोस्तों। तो फिलहाल जो बाहर का जो फ्रेम लगा हुआ है ना अपना इसका फेंसेस का, उसके अंदर अपन लगा देते हैं प्लैंक्स को, और उसके बाद मैं आपको मिलता हूं जब दूसरा वाला लगाएंगे तब। तो दोस्तों हमने काफी बढ़िया तरीके से अपना जो रेस कोर्स है उसको तैयार कर लिया है। अब एक चीज का ना सिर्फ एक्सपेरिमेंट करना है अपने को कि पीछे से अगर मैं घोड़ों का दरवाजा खोलता हूं तो क्या घोड़ों को लेकर के मैं इस रेस कोर्स में दौड़ लगा सकता हूं। तो चलिए बने रहिए दोस्तों हमारे वीडियो पे ताकि हम ये चीज का एक्सपेरिमेंट जो है वो पूरा कर सके। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक दरवाजा लगा रखा है, देखो ये दरवाजा काफी नीचे है, इसको लगाने का कोई फायदा है नहीं, बट स्टिल मैंने लगा रखा है। आजा बेटा, हाँ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सारे आ जाओ, सारे आ जाओ। और कौन कौन आ रहा है? ओ लौंडे, हेलो हेलो हेलो, आओ आओ आओ, इधर आओ इधर आओ, सारे आओ, आ जाओ सारे आ जाओ। अबे तुम कहाँ निकल के जा रहे हो बे? हेलो इधर आओ इधर आओ, सारे के सारे इधर आओ। और कहाँ गया? हाँ चल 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 चल, आजा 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 आजा। और एक कहाँ गया भाई? निकलते ही तुम लोग कहाँ जा रहे हो भाई? इधर आओ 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 इधर आओ, बढ़िया से आ जाओ बिना किसी तकलीफ दिए। चल ओके दोस्तों, तो अपने सारे घोड़े जो है ना रेस कोर्स में आ चुके हैं सारे के सारे। और जो व्हाइट वाला सबसे तगड़ा घोड़ा है ना, इसको मैं लेकर के जाने वाला हूँ। ये तगड़ा नहीं है, बहुत ही नाजुक घोड़ा है, ये तगड़ा घोड़ा है। तो इसको मैं लेके जाने वाला हूँ पूरी शहर लगाने के लिए, यहाँ पे दौड़ लगाने के लिए। फिलहाल लेके चलते हैं और देखते हैं इनके मतलब स्टैट्स क्या कहते हैं। और काफी तेज से भाग रहा है ये, ठीक है। और यहीं पे ना दोस्तों हम लोग है ना लगाने वाले रेस अलादीन भाई के साथ में। तो फिलहाल ये चेक हो रहा है खाली रेस कोर्स का कि मतलब बराबर से हमारा रेस कोर्स काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। और यहाँ पे ना दोस्तों कुछ पतले पतले रास्ते बना रखे ताकि डिफिकल्टी लेवल जो है ना वो नंबर वन पे रहे। अरे अरे बाहर नहीं निकलना था बे, हेलो। हाँ यहाँ कूद के अंदर चलो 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 चलो। अब थक गया दोस्तों, एक राउंड मारने के बाद ना घोड़ा थक जाता है। मतलब इतनी अच्छी हेल्थ वाला जो घोड़ा है जिसका इतना अच्छा स्टेमिना है, ये घोड़ा एक राउंड मारने पे थक जाता है। तो दोस्तों सोचो ये 50 किलोमीटर का जो अपना रेस ट्रैक है वो कितना बड़ा और कितना मतलब प्रभावशाली है। तो हम यहाँ पे कराने वाले जो रेस अलादीन भाई के साथ में, तो मैं क्या करने वाला हूँ, दूसरा सफेद घोड़ा उनको ये बोल के छिटकाने वाला हूँ कि भाई वो घोड़े का ना स्टेमिना ना सेम है जो ये घोड़े का है, और मैं ये घोड़े पे बैठ जाऊंगा फटाक से, देखते फिर क्या मजा आता है। उनको तो हरा के रहना है बाय हुक और बाय कुक, ऐसे ना वैसे वो हारेंगे अलादीन भाई, बस उनको ना बताना नहीं है बात कल। तो फिलहाल तो दोस्तों अपना ये जो रेस कोर्स है ना बड़ा बढ़िया है, बस अपने को बीच में ना हडल डालना बाकी है। तो यहाँ पे ना हडल कुछ बीच बीच में ना अपन ना हडल डाल देंगे ताकि है ना मतलब वो वो भी एक रेस का हिस्सा बन सके अपना। पर वो ये रेस के पहले भी अपन डाल सकते हैं ताकि मतलब इसका स्टैट्स क्या बोल रहा है, वो इसका स्टैट्स भी अच्छा है। तो ये काला और गो-, गोरा घोड़ा दोनों के बीच में हो सकती है रेसिंग भाई। इसका, इसका स्पीड अलग ही लेवल पे है दोस्तों। ओ भाई खतरनाक भाग रहा है ये बंदा। तो अपने को जो हडल लगाने होंगे ना दोस्तों, वो जब रेस कराएंगे ना उस समय थोड़े ज्यादा लगाने पड़ेंगे, और इसको प्रैक्टिस के लिए बीच बीच में ना थोड़े से मतलब कम रखेंगे या नहीं भी रखेंगे तो भी चलेगा। ये देखो बिना रखे भी प्लस हो रहा है यहाँ पे, तो ऐसे टेंशन वाली तो कोई बात नहीं है। कुदाने पे नहीं प्लस हो रहा है क्योंकि नीचे कुछ वो ये नहीं, ऑब्स्टेकल नहीं है, हडल नहीं है, लेकिन अपन ना वो लगा देंगे। भाई ये घोड़ा बहुत बहुत ही तगड़ा है यार, ये घोड़ा थका नहीं है अभी तक, मतलब समझ रहे हो दोस्तों इसका स्टेमिना है ना व्हाइट, अब थका, मतलब समझ रहे हो दोस्तों। डेढ़ जो डेढ़ रेस ट्रैक है ना, मतलब एक बार एक, एक पूरा ये करके राउंड मार के, मतलब एक लैप पूरा करके उसके बाद आधा लैप पूरा किया इस घोड़े ने और तब जाकर के थका है ये। भाई अमेजिंग लेवल है भाई, अमेजिंग। अब देखो यहाँ पे आके आधे पे थक गया है। रुक जा रुक जा बेटा, इसको जरा चेक करें अपन, इसका स्टैट क्या कह रहा है। अरे बड़ा गंदा स्टैट है भाई इसका। और दोस्तों अपन एक और काम करने वाले, जो भी नल्ले घोड़े हैं ना अपने पास अभी जिसका हेल्थ बहुत लो है, जैसे कि ये व्हाइट वाला घोड़ा, लेकिन ये मैं सोच रहा ना अलादीन भाई को देने के लिए ये व्हाइट वाला घोड़ा, पर कोई बात नहीं। अभी जितने भी अपने पास नल्ले घोड़े ना, इनको लेके जाकर के ना दोस्तों अपने को बेच देने का है, मतलब ज्यादा टेंशन नहीं पालने का। एक या दो घोड़े होने चाहिए लेकिन एकदम तगड़े एकदम सॉलिड होने चाहिए। ये देख रहे हो ये भी घोड़ा अच्छा भाग लिया, मतलब थोड़ी दूर तक आया, पौने, अ, पौने रेस ट्रैक में, मतलब, अ, थ्री फोर्थ के रेस ट्रैक में ये घोड़ा थक गया दोस्तों, ये अपना एक राउंड भी पूरा नहीं कर पाया। अब फिलहाल इसके बाद अभी दूसरे घोड़े की बारी आती है, तो वहां तक इस घोड़े को लेके जाएंगे और फिर दूसरे घोड़े को भी चेक करेंगे। और जो सबसे नल्ला घोड़ा रहेगा ना दोस्तों, उसको उठा करके लेके जाकर के ना बेच देंगे, चाहिए ही नहीं भाई। ये व्हाइट वाला घोड़ा जो है ये नल्ला है ना, आजा बेटा चढ़े तेरे पे। नहीं भाई ये तो तगड़ा घोड़ा है, इसका स्टैट्स क्या है, ये भी ठीक ठाक है, लेकिन वो नल्ला घोड़ा वो इसको लेके जाते हैं दोस्तों। हाँ इसके पास ना हेल्थ है, हैंडलिंग वैंडलिंग सही है, स्टेमिना भी सही है, स्पीड बहुत कम है और हेल्थ नहीं है। मतलब अगर मैं इसको खाना नहीं खिलाऊं ना थोड़े दिन तक तो ये मर जाएगा, और अपने को घोड़ा ऐसा चाहिए नहीं। तो एक काम करते हैं, इसको बाहर लेके जाते हैं। अरे निकल जा, नहीं निकलेगा, ओके चल आजा। ये नहीं निकलेगा दोस्तों, इसको अपने को ना मैनुअली ऐसे उतर करके यहाँ पे ऐसे गेट खोल करके आजा बेटा बाहर आजा। मेरे को नहीं लगता दोस्तों ना इस इन घोड़ों को ना लेके जाने का जरूरत है। मेरे मैं अगर वहां पे जाऊं और वहां पे सेल का ऑप्शन सिलेक्ट करूं, मैंने कभी ट्राई नहीं किया सेल करने का, तो आज अपन ना सेल भी करने वाले। रुको यहाँ पे खड़े होके ना, अरे बस। तो दोस्तों यहाँ पे अपन आ गए अपना ये जहाँ पे सेल कर सकते, बिड कर सकते। एक बार देख लेते क्या घोड़े कितने हैं। अरे अच्छे अच्छे घोड़े, अच्छे अच्छे घोड़े, ये सब नल्ले घोड़े, ये अच्छे घोड़े है, लेकिन खरा, ओ भाई क्या काला है पूरा सा एकदम। नहीं कोई भी घोड़ा अच्छा नहीं है। ये देखो स्टेमिना से ही खत्म है, कोई भी घोड़ा अच्छा नहीं है दोस्तों। अपने काम करेंगे ना सेल कर देंगे। यहाँ पे कौन सा घोड़ा सेल करने का भाई, हेलो टैट्स, हाँ ये रहा, ये घोड़ा सेल करने का सेल। भाई चार हजार आठ सौ ही मिला है भाई, खरीदी भाव भी नहीं दिया अपने को उसने। और एक कौन सा घोड़ा, एक नल्ला था अपने पास, ये नहीं, ये भी नहीं, ये एक नल्ला घोड़ा है भाई, ये नल्ला घोड़ा है और इसको लिया था। अच्छा सेम रेट में सेल कर सकते हैं क्या अपन? सेम रेट में सेल कर सकते हैं। और कौन सा घोड़ा है, ये भी निकाल देते हैं, चाहिए ही नहीं। और कौन सा घोड़ा है, ये भी नहीं चाहिए यार, इतना गंदा गंदा घोड़ा नहीं चाहिए अपने को। अभी बच गए अपने पास सिर्फ दो घोड़े और वो भी तगड़े तगड़े। यस अब यहाँ से बाई के ऑप्शन में जाएंगे और अगर देखे अपन स्किप स्किप स्किप, ओ भाई साहब पीछे वाले ये सही है लेकिन इसकी स्पीड बहुत कम है। आहा बेड भाई इसकी स्पीड हैंडलिंग सारी फुल है। अब ये खरीदने के बाद है ना ये नहीं होना चाहिए कि मतलब नल्ला निकले, मतलब इसका हेल्थ वेल्थ है ना कम हो जाता है दोस्तों, जब खरीद लेते हैं ना उसके बाद ये इसका सब कुछ कम हो जाता है। और एकदम सफेद है यार भाई, दे दो बेच दो बे, इतना मतलब क्या महंगा कर रहे हो उसको। यस दोस्तों अद्भुत अविश्वसनीय एकदम चमकदार मकदार क्या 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 अपने को ये घोड़ा मिल चुका है दोस्तों बढ़िया से एकदम। और यहाँ पे देखो ये तगड़े घोड़े का स्टैट्स, अभी ये कम क्यों हो जाता है मेरे को समझ में नहीं आता, मतलब इसको कितना भी कर लो ये कम ही रहने वाला है। अब मेरे को इसको बढ़ाना पड़ेगा। ओ, ओ भाई रॉकेट निकल रहा है, ये देखो ये देखो ये भाई रॉकेट रॉकेट रॉकेट, ए भिड़ुम <laughs> निकल जा निकल जा, नहीं निक, निकल गया निकल गया भाई निकल गया। ओ भाई साहब ये देख रहे हो दोस्तों एकदम खतरनाक तरीके से भाग रहा है ये घोड़े की ना स्पीड बहुत ही सही है। अरे बाबा इधर से इधर से आजा, गेट पे से चढ़ जा, इधर से चढ़ जा, अब चढ़ जा। हाँ इसका स्टेमिना और स्टेमिना सब बढ़िया है। ये देख रहे हो भाग रहा भी एकदम खतरनाक है। अब थोड़ी सी स्पीड इसकी कम हुई है लेकिन भाग रहा था मस्त एकदम, मतलब एकदम जबरदस्त घोड़ा मिला अपने को दोस्तों, एकदम खतरनाक वाला। तो ये घोड़ा एक अपने पास हो गया, अपने पास टोटल हो गए तीन घोड़े, दो घोड़े बेच दिए, दो नहीं तीन घोड़े अपने बेचे, तीन घोड़े अभी अपने पास है और तीनों घोड़े एकदम मजबूत है। और अपन है ना इसका है ना फैसला लेंगे टॉस करके, मैं और अलादीन भाई अगर रेस कर रहे हैं तो इसमें टॉस करके लेंगे कि कौन है ना कौन सा घोड़ा चुनेगा, मतलब वो टॉस सही फैसला रहेगा, नहीं तो क्या एक एक घोड़े पे चेक करके लेने जाएंगे ना तो फिर पता नहीं शायद फिर गड़बड़ हो जाएगा। लेकिन मैं तो सोचूंगा ही कि अलादीन भाई को कैसे भी करके ना कमजोर घोड़ा को एक चिपका देने के लिए, मेरे को लगता है ना वो ब्लैक वाला घोड़ा है ना जो ब्लैक की, वो थोड़ा कमजोर है। काम करते रुको चेक करते हैं ना। ये बेटा इधर आ, ये क्या ये क्या कर रहे हो तुम लोग? हेलो, हाँ इसका स्टेमिना सही है। और लैब अगर दो तीन दो रखेंगे ना तो फिर ये भाई ये भाग रहा भी तेज है यार, पता नहीं क्यों ये ना मेरे को उससे ज्यादा तेज भागता हुआ नजर आ रहा है। नहीं यार अब इसको अगर भागे यार, ये सारे घोड़े सही है यार, अपने तीनों घोड़े ना मस्त है यार, क्या ही मैं बोलूं, मेरे को समझ में नहीं आ रहा रेस के टाइम पे मैं घोड़ा कौन सा इस्तेमाल करूं। रुक जा तू इधर आओ लौंडे। भाई ये भी घोड़ा सही है यार, मैं कौन सा घोड़ा लूं दोस्तों, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। ये देख रहे हो क्या भाग रहा है ये भी लौंडा। भाई तीनों घोड़े ना एकदम तगड़े एकदम जबरदस्त है अपने पास। अभी अपने को क्या करने का, खाली ना भाई चूज करने का कि कौन सा घोड़ा लेना चाहिए ताकि अपने ना अलादीन भाई को हरा सके। पूरी तगड़ी सी ना वो प्लानिंग करनी पड़ेगी, नहीं तो क्या है अलादीन भाई आकर के अगर इधर पे बढ़िया सा घोड़ा चुन लेते हैं ना तो खत्म हो जाएगा फिर, मतलब मेरा हारना पक्का हो जाएगा। और मैं नहीं चाहता मैं हारू यार, ये मेरा जगह, मेरा रेस कोर्स, मेरा गांव और मैं इस गांव का जयकांत सिकरे नहीं अलादीन भाई, तो मैं हारना नहीं चाहता दोस्तों। इस वजह से मैं मतलब कुछ भी करके एक नल्ला सा घोड़ा उनको चिपका दूंगा। वो एक बार चुनेंगे ना, जाके जल्दी से बिड करा के ना सेम रंग का घोड़ा लेके आके रख दूंगा। और फिर वो घोड़े को ही वो चलाएंगे। ऐसे कुछ प्लानिंग कर रहा हूँ मैं। ये देख रहे हो दोस्तों तीनों घोड़े अपने जबरदस्त है एकदम। फिलहाल तो ना ये घोड़ों को लेके चलते हैं सीधा इनके खाना खिला के लेके आते हैं। अरे इस घोड़े को बुला लेना चाहिए था। नहीं अच्छा घोड़े घोड़े पे बैठ के दोस्तों हम लोग सिटी नहीं मार सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी एक घोड़ा अपने साथ आ रहा है ना, तो इनको सिटी नहीं मार सकते। अरे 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 रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा भाई रुक जा। एक घोड़ा अंदर है क्या अपना ब्लैकी? एक मिनट रुको जरा, आ जाओ आ जाओ आ जाओ सारे घोड़े आ जाओ। कम इन कम इन, हेलो आ जा आ जा, चलो अंदर आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये अच्छा हो गया दोस्तों कि इसके अंदर ना अभी सीटी मार करके तुम कहीं से भी कोई भी घोड़ा बुला सकते हो एकदम बढ़िया सा। अभी मेरे को समझ में नहीं, ओए हेलो मैं भाग गए। अबे नहीं बे, तुम लोग को जाने का नहीं है। अच्छा रुक, इधर आ इधर आ इधर आ, उधर ही रहे भाई। ये घोड़ों को हैंडल करना अब मुश्किल है यार, ये कहाँ कहाँ चले गए बे। खाना खाना रहेगा ना तो तुम लोगों की वाट लग जाएगी। चलो चुपचाप से अंदर। ये भाग रहा है मेरे से दूर। बे रुक जा, मालिक हूँ मैं तेरा। बस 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 बस, गुस्सा नहीं गुस्सा नहीं गुस्सा नहीं। और दूसरा वाला कहाँ गया मेरे को समझ में नहीं आ रहा। दूसरा वाला कहाँ गया? दूसरा नहीं, दो तो अंदर आ गया अपने को, तीसरा वाला कहाँ गया मेरे को समझ में नहीं आ रहा यार। भाई ये घोड़े परेशान कर दिए मेरे को दोस्तों। मेरे को इन घोड़ों का भी कुछ करना पड़ेगा यार। इसमें रस्सी विस्सी होता ना बांध के रखने वाला इनको, तो बांध देता था इनको, उधर ही जगह पे खड़े रहते थे एक जगह पे। हाँ ये रहा ये रहा ये रहा। दूर से इतने विसल मारू क्या? ओ भाई इतनी दूर से आया ये। हाँ मेरा बेटा, मेरा सबसे प्यारा बेटा इतना दूर से विसल मारने पे आ गया ये। झट से कूद के दिखा दो बेटा। ये हुई ना बात। चल अभी सामने भी कूदने का तेरे को, ये बात। बस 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 बस, गुस्सा नहीं। अब रहो तुम लोग इधर, मैं निकलता हूँ, ठीक है। अपना ख्याल रखना और खाना वाना खाते रहना, खाना वाना भरा हुआ है, ठीक है। और यहाँ खड़े रह के उदास होकर के मेरा मुंह मत देखना, ऐसे इंतजार मत करना, आंखों में आंसू नहीं आना चाहिए तुम्हारे, बस बता दे रहा हूँ। और दोस्तों इन सब के घोड़ों के चक्कर में ना एक चीज तो तुमको बताना ही भूल गया। ये देखो पिक पे तो अब मैं बिल्कुल ध्यान ही नहीं दे पा रहा हूँ भाई, ये क्या हो रहा है क्या इनके साथ पता नहीं है। देखो मतलब मैंने लेके आए थे कितने, सिर्फ और सिर्फ चार पिग, और जिसमें से दो तो लेके जाके बेच दिए थे मैंने। लेकिन इनको देखो, इनकी आबादी देखो, और एक पिग तो यहाँ पे स्वर्गवासी हो चुका है, रहने दो उसको उधर ही। ये देख रहे हो दोस्तों, फिर से ये बढ़ रहे हैं, फिर से अपनी प्रजाति बढ़ा रहे हैं, फिर से अपने पास पांच लाख डॉलर होने वाले हैं दोस्तों। तो टेंशन वाली तो कोई बात ही नहीं है फिलहाल। तो दोस्तों करते हैं इस एपिसोड को एंड। पर एक चीज मैं तुमको जाने से पहले बता दूं, मैं और अलादीन भाई करने वाले हैं इस रेस कोर्स में बहुत ही जबरदस्त तगड़ा वाला सट्टा भी लगाएंगे हम लोग दोस्तों, करने वाले बहुत ही जबरदस्त रेस, ठीक है। एक रेस और दुनिया का सबसे अद्भुत रेस, और फिर जिस जो भी उस दिन जीतेगा ना भाई उसको मिलने वाले हैं पांच करोड़ डॉलर। मजाक कर रहा हूं दोस्तों, जो भी मिलेगा हम दोनों के बीच में वो तय होगा, वो तुम्हें नहीं पता चलने वाला, ठीक है, वो हमारे बीच की बात है। जो भी चैनल पर नया है subscribe करना, और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना। मिलता हूं मैं आपसे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना, घरों में रहना, धन्यवाद।